तो होलो एंड वेलकम एब्रिवन आज हम लोग पढ़ने वाले हैं दब बैगर एड़ोकेट सरगी से ये कहानी शुरू होती है अचानक से एड़ोकेट सरगी को बैगर मिलता है बिकारी मिलता है रोड़ पे जो भीकारी रो रहा होता है बोलता है अरे सहाब भूक लग रही है कुछ खाने के लिए दे दीजिए सहाब मैं स्कूल में एक टीचर हुआ करता था मुझे मेरी नौकरी से निकाल दिया बहुत जोर की भूक लगी है जरा कुछ खिला पिला दीजिए उस बैकर ने फटे पुराने कपड़े पैने हुए थे उसका पूरा फेस भी सूखा सा हुआ था चहरे पर बिल्कुल भी रेड स्पॉट्स नहीं थे जैसे आपने देखा होगा हेल्दी लोग होते ना उनका फेस थोड़ा थोड़ा सा रेडिश सा होता है लेकिन इस बैकर का फेस पड़ा ही अजीब सा था डार्क सा था और पूरे चहरा सूखा हुआ सा था मतलब बहुत पतला सा था तो यहां पर जो बैकर था उसका एक जूता काफी उचा था और एक जूता काफी नीचा था मतलब कि जरूर उसने ये जूते कहीं से उठा लिये होंगे या किसी से म पूडेंट हूँ अब तुम बोल रहे हो कि मैं टीचर हूँ इतना जूट बोल रहे हो रुको मैं अभी पुलिस को बताता हूँ बैगर बोलता है अरे नहीं साब पुलिस को मत बताईए मुझे कुछ काम दे दीजिए सरगी सोच में पढ़ जाते हैं और वो सोचते हैं क्या र बिल्कुल बैगर वैसे तो नहीं चाता था चौप करना वुड्स को लेकिन अभी उसे हां परनी पड़ी बैगर सरगी के घर पे चले जाता है वहां पर सरगी का एक और सरवेंट होती है जिसका नाम होता है ओल्गा ओल्गा एक शेड के अंदर बैगर को ले जाती है शेड एक जोपड़ी टाइप समझ लो जहां पर वो ले जाती है जहां पर बहुत सारी वुड़ पड़ी होती है जिसको चौप करना होता है ओल्गा बैगर को एक एक्स देती है बोलती है ये लो कुलाडी सरगी जब उस बैगर को देखता है तो उस बैगर ने बहुत जादा ड्र यार यह बिचारा कितना करीब है कितना पतलासा है लेकिन यार इसने दारू भी पी हुई है और कैसे काम करेगा यह जो बैकर था वो धीरे धीरे करके वूड काटता था लेकिन उसने डिसाइड कर आ कि every month की जो फर्स तारीख होगी तब मैं वुड काट दिया करूंगा जितनी भी स्नो हुआ करती थी उसको वो हटा दिया करता था with the help of shovel shovel क्या होता है एक आप ये समझ लीजे कि एक टूल होता है जिससे कि हम लोग स्नो को हटाते हैं बैगर का और भी काम थे घर के अंदर जैसे कि वो रग और जो मैट्रेस होते थे उनसे कूड़ा भी निकाल दिया करता था अब कूड़ा कैसे निकालता था जैसे आपने सुना होगा ज़ाडना वड जो हमारे रग्स और मैट्रेस होते हैं जो हमारे गलीचे वगारा बीचे होते हैं इनको जाड जाड के हम लोग इनसे मिट्टी निकाल देते हैं तो वो यही काम करता था और वुट शेड को भी वो साफ सुतरा रखा करता था जहांपर वो लकडी कारता था जिस जगा पे उसको भी साफ सुतरा मेंटीन करके रखता था सरगी जब दूसरे घर के अंदर मूव कर रहे थे तब बैगर ने उनकी पूरी पैकिंग के अंदर हेल्प करी और घर का फर्नीचर एक जगा से दूसरी जगा ले जाने में भी मदद करी अब हम बैगर बैगर बार बार तो बोल रहे हैं लेकिन इस बैगर का नाम क्या था बैगर का नाम था लशकॉफ लशकॉफ को और भी बहुत सारे काम के ओफर आने लगे क्या ये वही लशकॉफ था जो भीक मांगता था इधर उदर गूमता था लेकिन अब और लोग भी इसकी हालत सुदरते हुए देखकर इसको बोल रहे थे कि अरे भाई हमारे यहाँ पर भी काम करोगे क्या सरकी बोलते हैं कि हाँ बिल्कुल तुम दूसरी जगह जाकर भी काम करो और धीरे धीरे करके वो सरकी को बोलते हैं कहना सरगी बोलते हैं कि हाँ हाँ जरूर तुम काम करो ठीक है बैगर का नाम क्या था लश्कॉफ जाके काम करो लश्कॉफ को उसका ही दोस्त कुछ काम देता है बोलता है कि यह कुछ कॉपी करने का वर्क है पहले क्या था पहले प्रिंटर तो होते नहीं थे टाइप रैटर भी बड़ी मुश्किल से लोग यूज करते थे तो जनरली क्या करना होता था लोगों को टाइप रैटिंग करनी होती थी या फिर हाथ से लिखनी होती थी चीज़ें तो यहां पर फोटो कॉपी का सिस्टम थानी पहले ज्यादा तो यहां पर जो हमारे लश्कॉफ थे था उसको कुछ काम धंदा तो मिला अच्छा आदमी तो बना दिया लगभग ऐसे ही दो साल बीच जाते हैं सर्गी लश्कॉफ से नहीं मिल पाते धीरे धीरे करके एक श्याम को वो टिकेट विंडो पे खड़े होती हैं एक थीटर की तो पहले क्या होता था पहले जो मूव थीटर प्रफॉर्मेंस होती थी लोग लाइव आके नाटक करते थे और लोग उसको देखने के लिए जाते थे तो सर्गी वहाँ पर लाइन में खड़े होके देखने थे के टिकेट के लिए के टिकेट ले लूँ और मैं देखने अजरा तभी अचानक से उन्हें एक आदम अधर काम करते हैं एक तरीके से गौवर्मेंट का जो लीगल काम होता है उसे समालते हैं ये तो वो नोटरी बन चुका था जो की काफी अच्छी जौब है और वो ये बोलता है कि अब पता है मुझे 35 रूबल सतनका मिलने लगी है वो सर्गी को थेंक यू बोलता है बोलता ह हंदे फटे पुराने कपड़े पहन के खूम रहा होता और ड्रिंक कर रहा होता तो ये सारी चीजें वो सर्गी को बोलता है और थेंक यू बोलता है वो सर्गी को ये भी बोलता है कि प्लीज ऑलगा को जो की कुक थी आपके यहां पर जो दूसरी सर्वेंट थी उसको भी ज वे जो अंदर change of heart आया वो Olga की वज़े से ही हुआ change of heart मतलब कि जो इसका दिल और दिमाग के अंदर जो भी बदलाव आया उसने Olga को देखा उसके साथ अच्छा करते हुए, तो उसके दिल और दिमाग के अंदर भी बदलाव आया He was right by Olga and would never forget her तो वो यह बोलता है कि मुझे जो सही रास्ता दिखाया वो Olga की वज़े से मुझे एक तरीके से मैं सही रास्ते पर आया और मैं कभी भी Olga को भूल नहीं सकता उसने मेरी बहुत हेल्प करी तो यहाँ पर हमारा जो चैप्टर है वो खतम होता है मैं आपसे question भूशना चाता हूँ कि जो हमारे ये जो पूरी story थी इसके अंदर जो bagger था उसका नाम था लश्कॉफ लेकिन जो लश्कॉफ था वो शुरू में जब हमारे advocate सरगी से मिलता है तो वो क्या pretend करता है कि मैं कहाँ पर job करा करता था फटाफट comment section के अंदर comment करके जरूर बताएं तो अगर आपने इस वीडियो को यहां तक देख लिया है तो फटाफट like करो चैनल को subscribe करो और comment करो अपना best part इसी के साथ साथ वीडियो को share करना मत भूलना एक important announcement अगर आप लोग चाते हो कि हम लोग future में इसी तरीके से और भी वीडियो बनाते रहें तो आप हमारे चैनल के member बन के हमें support कर सकते हो अब member कैसे बनना है subscribe के साथ में जो join button है उस पे click करें और हमारे चैनल के member बन जाए तो आप हमें support कर रहे है directly के हम आगे future में ऐसे ही वीडियो लाते रहें तो thank you so much for watching this video stay happy, stay healthy, मनुसे ज्यान लेते रहो bye better than see you in the next video